आज की वीडियो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि आप कहां हो, कहां जा रहे हो और क्यों जा रहे हो आज मैं आपको ब्राउनी वेर के बुग 5 Regrets of Dying से बताऊंगा कि वो कौन से 5 Regrets या अफसोस हैं जो लोग तब करते हैं जब वो अपनी मौत के करीब होते हैं जिनके बचने का कोई चांस नहीं होता तो अपने काम की दोरान आउथर ने पाया कि पेशेंट्स अपनी जिन्दगी की कई बातों पर अफसोस करते हैं उन्हें इसमें एक पैटन दिखा, ज्यादातर लोग 5 तरह के अफसोस करते थे सबसे कॉमन रिग्रेट जो लोगों को मरते वक्त होता है वो है काश में अपनी जिन्दगी वैसे जीता या जीती जैसे मैं चाहता था ना की जैसे दूसरे लोग चाहते थे मैंने प्रोफेशन वो चूज नहीं कया जिसके लिए मेरा दिल कहता था मम्मी की मान ली, डैडी की मान ली, रोद होकर आखिर में रिटायर हो गया या हो गई, लेकिन वो नहीं कर सका जिसके लिए मैं पैदा हुआ था लोग सिर्फ इस वज़ा से अपने दिल की नहीं करते कि सोसाइटी क्या कहेगी लोग क्या कहेंगे मेरे कजिन्स डॉक्टर या इंजीनियर बन गए हैं तो मुझे भी डॉक्टर या इंजीनियर ही बनना पड़ेगा अगर मेरा शोग है कि मैं यूट्यूबर बनू अगर मेरा शोग है कि मैं बलॉगर बनू तो मैं नहीं बन सकता क्योंकि मेरी फैमिली और मेरी सोसाइटी इसकी इजाज़त नहीं देती तो जब मरने का वक्त करीब आता है तो इनसान सोचता है कि मैं सारी जिन्दगी वो काम करता रहा जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं था जब मैं सुबा उठता था तो उस काम के लिए मैं खुश नहीं होता था लेकिन मैं पैसे कमाने के लिए मजबूरी में सारी जिन्दगी वो काम करता रहा ये दुनिया का सबसे बड़ा रिग्रेट है जब इनसान मरने वाला होता है लेकिन इस नेवर टू लेट अगर आपको लगता है कि आप वो काम करना पसंद नहीं करते हो जो आप कर रहे हो तो दुनिया में और भी कई रास्ते हैं आप कोशिश करिए कहीं आपको ये रिग्रेट ना रह जाए कि आपने कोशिश नहीं की काश में कोशिश कर लेता तो आप हमेशे अपने दिल की सुनो वो काम करो जो आपको पसंद है वो जिन्दगी जीओ जो आपको पसंद है अगर आप यही सोचते रहोगे कि लोग क्या कहेंगे तो आप ऐसी लाइफ जीते रहोगे जो आपको पसंद नहीं है and at last आप भी यही regret कर रहे होगे कि काश मेंने दूसरों की ना सुनी होती ही ये वीडियो देख रहे सारे parents से मेरी request है कि please अपने बच्चों को force मत करिये कि वो doctor या engineer बने या वही पढ़ाई करें जो उनकी cousin ने की है हर इंसान अलग होता है सबकी qualities अलग होती है अगर वो doctor बन भी गया तो अच्छा doctor नहीं बनेगा ऐसे doctors आप देख सकते हो गिरते पढ़ते फैमिली के pressure से doctor तो बन गए लेकिन उन्हें मज़ा नहीं आता ये काम करने में doctor बनने के बाद भी वो मक्हें मार रहे है जबरदस्ती के बने हुए engineers की भी यही कहानी है क्या आप चाहते हो कि आपका बच्चा आखरी टाइम में ये regret करे कि काश मैंने अपने parents के बात ना मानी होती दूसरा सबसे बड़ा regret ये होता है जब हम मरने वाले होते हैं कि I wish I didn't work so hard काश मैंने इतनी ज़्यादा महनत ना की होती जब आप मरने के करीब होते हैं तब realize होता है कि आखर मैं इतनी ज़्यादा महनत क्यूं करता रहा मैं बस कमाने में लगा रहा family को time नहीं देपाया अपने बच्चों का बच्पन नहीं देख पाया मेरे पास अपने बच्चों के साथ खेलने का टाइम नहीं था मैंने अपने आपको भी टाइम नहीं दिया मैं बस दूसरों के लिए काम करता रहा या तो दूसरों को खुश करने के लिए काम करता रहा या दूसरों को पीछे छोड़ने के लिए काम करता रहा आप उतना ही काम करो जितने की आपको जरूरत है इस point का ये मतलब नहीं है कि आप महनत करना छोड़ दो इसका मतलब ये है कि आप खुद को भी time दो अपनी family को भी time दो जब आपकी family आपका इंतिजार करती है और आप घर नहीं आते हो तो सोच यह कैसा लगता होगा उन्हें तीसा रिग्रिट जो हम मरते वक्त करते हैं वो यह है कि I wish I had the courage to express my feelings काश में अपनी feelings express कर पाता हम किसी ना किसी डर की वज़ा से शायद family का डर या शायद society का डर या कोई और वज़ा से अपनी feelings express नहीं कर पाते feelings express करने का मतलब सिर्फ यहीं नहीं है कि आप किसी को propose करो feelings express करने का मतलब यह भी है कि आप अपने माबाब को बता सको कि उन्हें कितना प्यार करते हो अपने husband या wife को बता सको कि आप उनसे कितना प्यार करते हो अपने बच्चों को बता सको Psychologically प्यार को express करने से दो लोगों के प्यार में अजाफा होता है तो हमेशा याद रखिए अगर आप किसी के बारे में अच्छा फील करते हो तो हने बताईए अगर आपको बोलने में शरम आती हो तो लिख कर बताईए चोथा regret जो हम मरते वक्त करते हैं वो यह है कि I wish I had stayed in touch with my friends काश में अपने दोस्तों के कॉंटेक्ट में रहा होता हम अपनी जिन्दगी में इतने बीजी हो जाते हैं कि दोस्तों को भूल जाते हैं वो दोस्त जो आपके सुक दुक में काम आते हैं वो दोस्त जो आपकी मदद करते हैं वो दोस्त जो आपको शायद आपकी फैमिली से भी जादा जानते हैं वो दोस्त जिनके साथ आपने काफी वक्त गुजारा होता है So always keep in mind भले ही आपकी शादी हो गई हो आपके बच्चे भी हो अपने दोस्तों को कभी ना भूलना दोस्ती हमारी जिन्देगी का एक बहुत important पार्ट है इस वीडियो को देखने के बाद जो भी दोस्त आपको याद आता है अपना फोन उठाईए और उसे कॉल करिए या उसके घर जाईए और उससे मिलिए और आपको जरूर खुशी मिलेगी पांचवा रिग्रेट जो हम मरते वक्त करते हैं वो यह है कि I wish I had let myself be happier काश मैंने अपने आपको खुश रहने दिया होता ये बात याद रखिए कि कोई बहार से आपको खुशी नहीं दे सकता कि ये लोग खुशी और आप खुश हो जाओ खुशी आपके अंदर से आती है मान लो कि आप एक मौन्टेन क्लाइमर हो आपको लगता है कि पीक पर पहुचने के बाद आपको खुशी मिलेगी आपको एक हेलिकॉप्टर से उठा कर पीक पर छोड़ दिया जाता है तो क्या आपको खुशी मिलेगी फिर कैसी खुशी मज़ा ही क्या या मौन्टेन क्लाइमिंग का फैमस ट्राइटर टाल बैंड शेहर कहते हैं पीक पर खुशी नहीं है और खुशी बिना किसी गोल के पहाड के आसपास भटकने में भी नहीं है खुशी तो है उस एक्सपीरियंस में जो आपको पहाड चड़ने के दोरान मिलता है यानि खुशी है उस काम में जो आपको आपके ड्रीम की तरफ आगे बढ़ाता है अगर आपको कोई ड्रीम नहीं है तो ड्रीम देखो इस रिग्रेट का सॉलुशन पहले बताए गए चार रिग्रेट में मिलता है उमीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आप खुद के बारे में जरा सोचोगे इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ अपनी फैमिली के साथ